पार्लर के फेशियल से भी ज़्यादा ग्लो लाना चाहते हैं, हमारे किचन में रखे कुछ इंग्रेडिएंट का आपको यूज़ करना है। इसको बच्चे 12 साल की एज से लेकर किसी भी एज के लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। मेन, वुमेन और गर्ल, टीनेजर्स, किसी भी एज के लोग इसका यूज़ कर सकते हैं 12 साल से लेकर। और ये स्क्रब का भी काम करेगा, फेशियल का भी काम करेगा और चेहरे पर जो भी टैनिंग हो गई है, मेल, कालापन, दाग धब्बे, pigmentation, uneven skin tone, white heads, black heads, इन सबको दूर करेगा। तो इसके लिए आपको लेना है बेसन, GRAM FLOUR. बेसन आपको लेना है 2 चम्मच। बेसन एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो हमारे चेहरे को एक्सफोलिएट करता है, फेस को एक्सफोलिएट करता है, चेहरे का मेल रिमूव करता है। और यदि फेशियल हेयर की प्रॉब्लम होती है तो ये हमारे फेशियल हेयर को भी रिमूव करने का काम करता है। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है वो है अम्बा हल्दी। अम्बा हल्दी हमारे चेहरे के लिए ख़ास तौर पर बनाई गई है, ये हमारे फेस के लिए ही होती है और ये हमारी स्किन पर ग्लो लाती है और ये हमारी स्किन को येलो नहीं करती है, ये हमारी स्किन को निखारने का काम करती है। जो हमारी किचन की हल्दी होती है वो हमारे चेहरे को पीला कर देती है, ये हमारी स्किन को पीला नहीं करती है और हमारी स्किन पर निखार लाती है, पिगमेंटेशन को दूर करती है, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है, आपको इसमें ऐड करना है हनी। हनी हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। ये हमारे चेहरे पर किसी भी तरह से यदि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है, पिगमेंटेशन है, ड्राइनेस को ख़त्म करती है, चेहरे पर ग्लो लाती है। और नेक्स्ट मैंने इसमें ऐड किया है राइस फ्लोर, चावल का आटा। तो चावल का आटा ऐसा इंग्रेडिएंट है जो हमारे स्किन पर वाइट हेड्स को रिमूव करने का काम करता है, चेहरे को साफ कर देता है, टैनिंग को दूर करता है, चेहरे पर whiteningg ग्लो लाता है। और ये हमारी स्किन पर जो भी डेड सेल्स होते हैं उनको रिमूव करके हमारी स्किन को डीपली क्लीन करने का काम करता है। थोड़ा सा आपको इसमें ऐड करना है रोज़ वाटर, गुलाब जल। यदि आपके पास में गुलाब जल नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। ऐड करना है आपको दही, कर्ड, खट्टा दही लेना है आपको। यदि आपके पास में दही नहीं है तो आप यहाँ पर कच्चा दूध का भी यूज़ कर सकते हैं। अब आपको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। यदि आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा फेशियल हेयर है तो ये आपके चेहरे से फेशियल हेयर को भी रिमूव करने का काम करेगा और साथ में ये आपके फेस पर बहुत अच्छा ग्लो लाएगा। बिल्कुल नेचुरल नेचुरल इंग्रेडिएंट का हम जितना यूज़ करते हैं वो हमारी स्किन को हार्म भी नहीं करते हैं और साथ में हमारे फेस पर ग्लो भी लाते हैं। ये पुराने टाइम से यूज़ होने वाला फेशियल और स्क्रब की तरह ये काम करेगा और पहले के लोग इसी तरह से अपनी स्किन केयर करते थे। तो मैंने इसमें और भी कुछ इंग्रेडिएंट ऐड कर दिए हैं जो आपकी स्किन से वाइट हेड्स को भी दूर करेंगे, जैसे कि चावल का आटा। तो अब आपको क्या करना है, अपने फेस को पहले अच्छे से क्लीन करना है, वॉश कर ले। अच्छे से फेस को वॉश करने के बाद में आपको इसको अप्लाई किस तरह से करना है, तो सबसे पहले आपको अपने फेस पर कर लेना है क्लिनजिंग। क्लिनजिंग करने के लिए आपको ले लेना है दही।
खट्टा दही जो हमने लिया है, ज़्यादा पुराना नहीं लेना है आपको, दो दिन तक पुराना चलेगा, उससे ज़्यादा नहीं। यदि आपके पास में दही नहीं है तो आप ले सकते हैं कच्चा दूध, रॉ मिल्क। तो ये नेचुरल क्लींजिंग का काम करता है। इसमें होता है लैक्टिक एसिड जो हमारे फेस को डीपली क्लीन करने का भी काम करता है। और फेस पर यदि बहुत ज़्यादा ड्राइनेस है तो आप लें दही, और यदि आपकी स्किन नॉर्मल है तो आप कच्चा दूध भी ले सकते हैं। तो दोनों इंग्रेडिएंट में से आप कुछ भी ले सकते हैं। दही ऐसा इंग्रेडिएंट है जो हमारे चेहरे से दाग धब्बों, झाइयों को दूर करता है, स्किन को ग्लो देता है, हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाता है। जो भी हमारी स्किन पर टैनिंग हो जाती है उसको भी दूर कर देता है और ये झुर्रियों को भी दूर करता है। जैसे कि हमारी स्किन पर समय से पहले झुर्रियाँ, फाइन लाइन्स, रिंकल दिखने लगते हैं, आंखों के नीचे बहुत से लोगों के लाइनें दिखने लग जाती हैं। तो आपको क्या करना चाहिए, आपको मसाज करना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि आप पार्लर जाकर महंगा महंगा फेशियल कराएं। हमारे किचन में इतने सारे इंग्रेडिएंट हैं, आप इनका यूज़ कर सकते हैं और चेहरे पर मसाज करेंगे तो फेस पर क्या होता है, मसाज करने से हमारी स्किन पर ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिससे हमारी स्किन टाइट होती है। जो स्किन लटक जाती है, लूज़ हो जाती है, वो टाइट होती है और चेहरे पर ग्लो भी आता है। और स्किन पर किसी भी तरह से कोई भी पिगमेंटेशन नहीं होता है, क्योंकि हमारी स्किन क्लीन रहती है तो किसी तरह का पिगमेंटेशन नहीं होता है, क्योंकि ये हमारी स्किन को डीपली क्लीन कर देता है। अब अच्छे से मसाज करना है तीन से चार मिनट तक। इसके बाद में आपको जो हमने बनाया है फेशियल, इसको अपने फेस पर अप्लाई कर लेना है पूरे फेस पर और अच्छे से मसाज करनी है। मसाज आपको कम से कम दस से पंद्रह मिनट तक अच्छे से मसाज करना है। हल्के हल्के हाथों से, ज़्यादा रगड़ कर मसाज नहीं करना है, बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से आपको मसाज करना है, जिससे क्या होगा, आपके फेस पर जो भी वाइट हेड्स हो जाते हैं, बहुत से लोगों को नोज़ के आसपास, चिन पर बहुत सारे लोगों को वाइट हेड्स, ब्लैक हेड्स हो जाते हैं, जो देखने में बहुत ही ज़्यादा गंदे और बेकार लगते हैं। तो आप यदि इस तरह से अपने फेस पर अप्लाई कर लेते हैं तो ये आपके चेहरे से जो भी वाइट हेड्स से, ब्लैक हेड्स से, उनको धीरे धीरे करके, ब्लैक हेड्स एकदम से रिमूव नहीं होते हैं और लेकिन जो वाइट हेड्स होते हैं वो इंस्टेंटली रिमूव करने का काम करता है चावल का आटा। यदि बहुत ज़्यादा ब्लैक हेड्स हैं तो आप वीक में दो से तीन चार बार आप इस फेशियल का यूज़ करेंगे। और जब फेशियल करने से जो वाइट हेड्स, ब्लैक हेड्स होते हैं वो नरम हो जाते हैं, मुलायम हो जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं, तो वो ईजिली रिमूव हो जाते हैं।
तो जिनको वाइट।
वाइट हेड्स या ब्लैक हेड्स की ज़्यादा ब्लैक हेड्स की प्रॉब्लम है तो उन्हें ब्लैक हेड्स पिन ज़रूर रखना चाहिए। मसाज करने के बाद में बिल्कुल आराम से अपने नोज़ से नोज़ नोज़ के आसपास जो भी ब्लैक हेड्स होते हैं उनको ब्लैक हेड्स पिन से रिमूव कर सकते हैं जब सॉफ्ट हो जाए मसाज करने के बाद में।
तो और वाइट हेड्स बहुत आसानी से रिमूव हो जाएंगे इससे एक ही बार में। तो ये आपके फेस को इतना सॉफ्ट और मुलायम कर देगा। कम से कम 10 से 15 मिनट मसाज करें, नॉर्मल वाटर से फेस को वॉश कर ले। फेस को वॉश करने के बाद में फेस एकदम क्लीन और सॉफ्ट हो जाएगा। तो इसी तरह से आप भी अपनी स्किन केयर ज़रूर करें। और I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर क्लिक करें, जिससे मेरे वीडियो के आने वाले न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. Video को फुल वॉच करने के लिए थैंक यू.